Hello friends, plants of paradise 7747 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आपको mexican petunia, जिसको रेउलिया भी कहा जाता है, उसके विषय में जानकारी मैं आपसे शेयर करूंगी। फ्रेंड्स, ये बिगिनर्स के लिए बहुत अच्छा प्लांट होता है और ये कम केयर मांगता है। इसको लो मेंटेनेंस वाला प्लांट होता है, बहुत हार्डी प्लांट होता है और इसको ये समर प्लांट होता है, इसको गर्मी के मौसम में लगाया जाता है और ये पेरेनियल प्लांट है, परमानेंट प्लांट होता है। फ्रेंड्स, इसको इसकी केयर की बहुत ज़रूरत नहीं होती है, थोड़े से ही देखभाल में ये बहुत सी ही फ्लावरिंग करता है। इसकी कई वैरायटी होती है, जैसे ये कई कलर में होते हैं। इसके फूलों के रंग जैसे पिंक में होते हैं, पर्पल कलर में होते हैं, वाइट तो वाइट भी होते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरे पास वाइट कलर के ही फ्लावर थे, तो मैं इसके इसी का आपको वीडियो बना करके शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड, ये जो है ओवर वाटरिंग, पानी की बात करें तो इसमें ओवर वाटरिंग नहीं करना है, बहुत ज़्यादा पानी की इसमें आवश्यकता नहीं रहती है। जितनी ज़रूरत हो देख करके मिट्टी को कि मिट्टी कितनी गीली है, कितनी सूखी है, हाथों से इसको एक इंच तक इसमें उंगली डालने पे अगर लगे कि नहीं ये मिट्टी में हाथ नहीं जा रहा है तो इसका मतलब है कि इसको पानी की आवश्यकता है। लेकिन अगर ये थोड़ी सी नमी है, इसमें नमी बनी हुई है, तो पानी इसको बार बार देने की ज़रूरत नहीं है। ओवर वाटरिंग नहीं करना है, जितनी ज़रूरत हो उतनी ही दीजिए। दिसंबर जनवरी के मंथ में इसको फ्रंट शेड में रख देना चाहिए, क्योंकि ये समर प्लांट है। तो जैसे दिसंबर और जनवरी का महीना आता है, ठंडक बहुत तेज़ पड़ने लगती है, तो जो कोहरे और ठंडक जो पड़ती है, इसके पत्ते जो हैं ख़राब होने लगते हैं, इसलिए इसको शेड एरिया में रख देना चाहिए। और गर्मी के सीज़न में क्या होता है, जैसे गर्मी का सीज़न स्टार्ट होने लगता है, धीरे धीरे मार्च अप्रैल में इसमें बहुत सी फ्लावरिंग होने लगती है। अपने आप इसमें फ्लावरिंग धीरे धीरे अपने आप ये इसमें पत्तियाँ आने लगती हैं और ये जो है फ्लावरिंग करने लगते हैं। सनलाइट की बात करें फ्रेंड, तो गर्मी का पौधा तो ये है ही है, तो सनलाइट में तो इसको फुल में तो रखना ही चाहिए, फुल सनलाइट में। लेकिन जब मई जून का महीना आता है तो मई जून के महीने में आप इसको सुबह की ही धूप में रखें, जो मॉर्निंग की धूप हो उसी में इसको रखें, बहुत फुल सनलाइट में इसको ना रखें। और जैसे जैसे जब ये मानसून का मौसम आता जाएगा, जब छाँव और धूप का की समय आ जाएगा, तब आप इसको फुल सनलाइट में इस पॉट को रख दीजिए। फूलों की अवधि फ्रेंड बताएं तो ये डेढ़ दिन की इसकी अवधि होती है। बारह से एक बजे के बाद ये ख़त्म होने लगते हैं। बारह से एक बजे के बाद ये जो फ्लावर हैं ये ख़त्म होने लगते हैं। और गमला जो है फ्रेंड, इसका दस इंच का गमला आप इसके लिए पर्याप्त रहता है। दस इंच का गमला आप लीजिए और इसको लोग क्यारी बनाने में भी इस्तेमाल करते हैं। जैसे हमने क्यारी बनाया और उसके बॉर्डर के किनारे किनारे इसको लगा दीजिए इस प्लांट को, तो जब ये फ्लावरिंग करता है तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। लैंडस्केप बनाने में इसका इस्तेमाल किया जाता है।
अब इसके मिट्टी की बात करें फ्रेंड, तो मिट्टी जो है इसमें चार हिस्सा रेत रखना चाहिए, बालू रिवर सैंड ले लें या कंस्ट्रक्शन वाला जो बालू आता है, बजरी जो आती है उसको ले लें, और तीन हिस्सा जो होता है वो गार्डन सॉइल ले लें, तीन हिस्सा गार्डन सॉइल ले लें और आधा हिस्सा आप खाद की मात्रा इसमें मिला लें। तो इसमें बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की, बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है और गोबर की खाद को तो इसमें कम से कम डालना चाहिए। इसमें आप वर्मी कंपोस्ट का यूज़ कर लीजिए, इस्तेमाल कर लीजिए, गोबर की खाद भी डालिए लेकिन कम डालिए, क्योंकि खाद में नाइट्रोजन होता है जो पत्तियों को इससे जैसे जैसे आपने मैं गोबर की खाद डाल दी बहुत ये सोच कर कि अरे मेरा बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग होगा और बहुत सारी कलियाँ आएंगी, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जो है आ, इसमें पत्तियाँ ज़्यादा आएंगी और फूल की मात्रा जो है कम हो जाएंगी। तो इसमें ज़्यादा बहुत खाद की ज़रूरत नहीं है और गोबर की खाद को कम से कम डालेंगे। लगाने का तरीका क्या है फ्रेंड, इसको जो है बीज से लगाया जाता है और इसको कटिंग से भी लगाया जाता है। तो जितना इसको जितना हम इसकी कटिंग करेंगे, ऊपर से थोड़ी सी इसको कटिंग कर देंगे, उतना ही ये बुशी होता जाएगा। थोड़ी थोड़ी कटिंग करते जाएंगे तो ये बुशी होता जाएगा। और फ्रेंड इसको जो है जनवरी के जब जाड़े में इसकी फ्लावरिंग बंद हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, तो इसको जो है इसकी अच्छे से कटिंग कर देनी चाहिए कि जब गर्मी का पौधा आए तो इतना ये बुशी होकर के इसमें फ्लावरिंग आएगी कि ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। जहाँ तक अपने इसके हमने बात की कि इसका ग्रो करने का तरीका, तो ये बीज से भी ग्रो हो जाता है और ये कटिंग से। तो देखिए फ्रेंड, इसकी कटिंग एक टूट गई थी तो मैंने इसको इसमें मिट्टी डाल करके, जो मिट्टी का मैंने मिक्स बताया कि रेत की मात्रा ज़्यादा हो, खाद कम हो और मिट्टी उसी अनुपात में हो, वही अनुपात लेकर के मैंने इसमें इसको लगा दिया और ये देखिए ग्रो कर गया है। ये जो है कटिंग से लगा हुआ है, देखिए इसमें कलियां आ गई हैं। अब कल परसों तक इसमें जो है फ्लावर जो है निकल आएगा, ये खूबसूरत दिखने लगेगा। और जहाँ तक बीज की बात है तो फ्रेंड ये देखिए, ये बीज से ये मेरा है, यहाँ पे बीज गिर गया था ये गमले में, और फ्लावर का बीज जो गिर गया था उससे ये जो है ग्रो कर गया है ये प्लांट। अब इसको, इस प्लांट को मैं कहीं पर भी निकाल करके इसको लगा दूंगी। तो ये बीज से ग्रो हुआ है और ये जो है कटिंग से ग्रो हुआ है, तो ये दोनों तरह से ही ग्रो हो जाता है। और फ्रेंड ये जड़ों से भी लग जाता है, जैसे आप इसका रूट से ही इसको निकाल करके लगाइए तो ये लग जाता है आसानी से। लेकिन इसको कहते हैं कि बीज और कटिंग दोनों से ही ये बहुत अच्छे से ये लगाने पे ये ग्रो करता है। और फ्रेंड इसकी मिट्टी में नमी बनाए रखना चाहिए।
पानी तो इसमें है कि ओवर वाटरिंग ना करे, लेकिन बहुत सूखा भी ना रखे इसको, इसमें नमी बनाए बनाए रखे और महीने में इसको एक बार फर्टिलाइज़र दे देना चाहिए। चाहे हम लिक्विड फर्टिलाइज़र दे दें, चाहे एक दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट दे दें, चाहे गोबर की खाद ही थोड़ी सी दे दें, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमने बताया कि इसमें नाइट्रोजन बनता है, ज़्यादा दे देने से इसमें पत्तियाँ आने लगेंगी और फूल कम आने लगेंगे। और कभी अगर आपने गोबर की खाद अगर आपने दे भी दी हो, मान लीजिए ज़्यादा पड़ भी गई हो, तो आप इसके ऊपर सूखी पत्तियों और नारियल का जो छिलका होता है उसकी मल्चिंग कर दीजिए। उससे क्या होगा कि इसको डायरेक्ट ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, जिससे इसमें नाइट्रेट जो है फॉर्म नहीं होगा और ये जो है आपका पौधा इसी तरह फ्लावरिंग करता रहेगा और खूबसूरत लगेगा। तो फ्रेंड्स, ये mexican petunia के विषय में मैंने आपको जानकारी आपसे शेयर की है। अगर आपको अच्छा लगे मेरा वीडियो तो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करिए, लाइक करिए। धन्यवाद।